नमस्कार साथियों, सबसे पहले जन्मदीन की हर्दिक सुखकामना है उन साथियों के लिए जिनका आज जन्मदीन है आज मैं चर्चा करने वाला हूँ लक्स इंडस्ट्रीज लिमिटेड जिसके बारे में लाइमिंट.com वेवसाइट का नाम है इस पे न्यूज है लक्स इंडस्ट्रीज अपने पिछले बंद भाव की तुलना में 0.51% उपर 2170 रूपया 25 पैसे पर कारोबार कर रही है लक्स इंडस्ट्रीज 290 रूपया 25 पैसा और 22120 रूपया 10 पैसा के मुल्ले दायरे में कारोबार कर रही है तो कुछ खास न्यूज है नहीं बट प्राइस चार्ट देख सकते हैं काफी अप एंडाउन हुआ है एक आवस्यक सुचना मैं विडियो गनाता हूं अल्ली वन नॉलेज परकस इन्वेस्ट्मेंट अपने बुद्धी विवेक अनुसार और सूज गुज के अनुसार ही करिए दोस्तो अब देखते हैं स्क्रीनर.in website पे लक्स इंडेस्ट्री लिमिटेड जिसका की मार्केट कैप 6557 करोड हो चुका है करेंट प्राइस 2180 और श्टॉक पी 43.8 आरो सी 11.4 परसंट का और आरोई 8.67 परसंट का है बुक बैलू 526 अपने बुक बैलू से काफी उपर में ट्रेट कर रही है यह से जो की 4 गुना है लगब लगब चार गुना से उपर 22 बीक का हाई लो 2493 और 1072 डिविडेंट डिल 0.09 परसंट का है फेस बैलू दो रुपए का है वन येर का प्राइस चार्ट देखने से ऐसा लग रहा है कि या तो यह कंसूलिडेट करेगा अन्य था डाउन ट्रेंड बनेगी इस सेर में क्योंकि काफी उपर में चड़ चुकी है क्वाटरली रिजल्ट देखते हैं तो मार्च के अच्छा जून 2024 क्वाटर में सेल्स काफी कम हुआ है कहाँ पर 708 करोड का सेल्स हुआ था वहीं पर जून 2024 में 535 करोड का सेल्स हुआ लेकिन उसी के हिसाब से एक्सपेंस भी कम किया गया 490 करोड का और अपरेटिंग प्र लाश्ट में देखेंगे EPS तो EPS में भी काफी कम हुआ है यानि कि लगव लगव 33% EPS कम आया है जो कि अगर उर्पिया उन्चास पैसा आया है लाश्ट 12 मंत का अगर प्रोफिट अन लॉज देखते हैं तो सेल्स तो ठीक ही है 2,333 करोड का एक्सपेंस उसी के हिसाब से है 2,199 करोड का जिसके वेज़े से अपरेटिक प्रोफिट 215 करोड का नेट प्रोफिट 150 करोड का EPS 49 रुपिया बिरासी पैसा पिछले दो क्या पैक्छा सही है बैलेंस इट के मामले में तो EPD केप्टल 6 करोड का है रिजर्व इसके पास में 1576 करोड का ब्रोइंग 172 करोड का इन्वेश्टमेंट भी है 206 करोड का अधार एसेट 1620 करोड का टोटल एसेट 2170 करोड का हो चुका है तो इसमें खास बाते यह है कि परमोटर के पास में होल्डिंग इस्ट्रॉंग है जो कि 44.9% का है बाकी FIH नाम मातर का है पॉइंट में है और DIH भी है कुछ जो कि 4.8% का है और पब्लिक के पास में 20.1% का है नमर ओफ सेरोल्डर्स में मार्च 2024 के अब अच्छा जून 2024 में घटा है जो कि अब घट करके 85,889 रागिया है नमर ओफ सेरोल यानि कि जो इन्वेस्टरों की संख्या है ततकाल का अपडेट न्यूज कुछ है नहीं 4 सिदंबर पुराना हो चगा है नीच वेपर पब्लिकेशन से संबंदित है एन्वल जेनरल मीटिंग nseindia.com वेबसाइट पे Lux Industries Limited का सियर प्राइस 2160 रुब्या 50 पैसा पे ट्रेट कर रही है पिछले ट्रेडिंग डेका डिलिवरी परसेंटेज रहा 44.99 परसेंट nseindia.com पे एन्वल जेनरल मीटिंग जो की हो चुका है 19 सिप्टेंबर 2024 को एक स्पारी डेट था इस वीडियो के लाश्ट में मैं यही बोलना चाहूंगा कि इस एर में अभी इंट्री नहीं लेना चाहिए बाके इन्वेस्टमेंट अपने बुद्धिविए का अनुसार और सुजबुच का अनुसार ही करिये दोस्तों अब तक मेरे साथ वीडियो में बने जाने के लिए धन्यवाद फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए सेर के साथ में तब तक के लिए नमस्कार साथियो